यथा नाम तथा रूप, यानी कि जैसा नाम ठीक वैसा ही रूप। जी हाँ, आज मैं बात कर रही हूँ pencilcactus की, जो दिखने में बिल्कुल पेंसिल जैसा और कैक्टस की फैमिली से तो हो गया अपना pencilcactus. अच्छा, आपके कभी pencilcactus में फूल खिले हैं क्या? नहीं खिले, कोई बात नहीं, मेरे वाले pencilcactus के फूलों को एंजॉय करिए और वीडियो पे आगे बढ़िए। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत इन खूबसूरत फूलों के साथ और pencilcactus के साथ। अब चूँकि गुड़हल का गमला मेरा आगे रखा है और इसको पार करके मुझे पहुंचना होगा इस pencilcactus के पास, और ये छोटा वाला गुड़हल है तो इसमें बहुत सारी जो ब्रांचेज हैं तो ये इसमें लिपटी रहती हैं हमेशा। तो कभी-कभी दूर से ऐसे लगता है कि pencilcactus में फूल खिले हैं और छोटे फूलों वाली वैरायटी है तो ऐसे लगता है कि इसी में शायद फूल खिल गए। चलिए अच्छा, आप थोड़ी सी चर्चा कर लीजिए इस पौधे के बारे में। सबसे पहले तो आप इसकी लोकेशन देखिए, सुबह का वक्त है, लगभग नौ बजे का, और यहाँ पर धूप पड़नी शुरू हो गई है। इसमें लगभग चार से पाँच घंटे की धूप रहती है इस पौधे पे। पर अगर आपके पौधे को चार पाँच घंटे की धूप नहीं भी मिल रही है तो भी ये पौधा चलता है। ये देखिए, ये रखा है मेरा नेट के नीचे और ये वहीं पर लगा है जहाँ पर मेरे सारे इंडोर पौधे लगे हुए हैं, यानी कि ये हल्की धूप में भी चल सकता है। इवन आपकी जहाँ पर ब्राइट लाइट आ रही है, बिल्कुल भी डायरेक्ट धूप नहीं आ रही, वहाँ पर भी ये पौधा आपका चलेगा। तो आप ये मान के चलिए कि कंप्लीट ब्राइट लाइट से लेके आपका ये पौधा पाँच से छः घंटे तक की धूप में चलेगा। भाई इससे खूबसूरत पौधा और क्या होगा, किसी भी हाल में सरवाइव करने वाला। ये देखिए, बस थोड़ा सा फ़र्क ये पड़ता है कि ग्रोथ का जो रेशियो होता है वो कम ज़्यादा हो जाता है, बाकी पौधा आपका कहीं नहीं जाएगा, पौधा बिल्कुल सही सलामत रहेगा। चलिए अब जान लेते हैं कि इस पौधे को पानी कितना देना है। तो जैसा कि आपको पता ही चल गया कि ये कैक्टस फैमिली से बिलोंग करता है और आपको पता है कि कैक्टस को बहुत कम पानी चाहिए होता है, तो अपना इस पौधे को भी पानी बिल्कुल कम चाहिए होगा। जब मिट्टी आपकी बिल्कुल सूख जाए तभी आप पानी दें। मिट्टी अगर दलदल बना के रखेंगे तो ये कैक्टस है, निश्चित रूप से आपका पौधा गल जाएगा। तो बस पानी तब तब देना है जब जब मिट्टी सूखी हो जाए, और मिट्टी कितने दिन में सूखेगी सब कुछ डिपेंड करता है कि आपका पौधा कहाँ पर रखा है। जैसे कि ये पौधा मेरा धूप में रखा है, इसमें ज़्यादा फ्रिक्वेंटली पानी देना होता है मुझे, पर जो धूप में नहीं रखा है उस पर मैं पानी कम देती हूँ। तो ये आपको देखना है कि आपका पौधा किस जगह पे रखा है और उसकी मिट्टी कब सूखती है तब पानी देना है बस।
अब आप सोचेंगे कि इसकी मिट्टी कैसे बनाएँ, तो मिट्टी ठीक उसी तरह से बनानी है जैसे आप बाकी के उन पौधों की बनाते हैं जिनको पानी कम पसंद होता है। जैसे कि आपने एडेनियम पौधे की जो मिट्टी बनाई वो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, आपने जेड पौधे की जो मिट्टी बनाई वो इस्तेमाल कर सकते हैं। कैक्टस है तो कैक्टस की मिट्टी थोड़ा सा पोरस बनाते हैं और वो सब कुछ पहले ही मैं शेयर कर चुकी हूँ, तो अगर आपको दिक्कत होती है तो वो वीडियो देखिए और उस हिसाब से मिट्टी बना लीजिए। बाकी कोई भी अलग-अलग ऐसा कुछ हिसाब किताब नहीं होता है, हर पौधे में वही मिट्टी काम करती है, बस थोड़ा सा हमें 19-20 उसको अपने हिसाब से मिट्टी को ढालना होता है। बस मिट्टी वही होगी जिस मिट्टी में पानी ज़्यादा न रुके, यानी कि चिकनी मिट्टी नहीं होगी, बाकी हर तरह की मिट्टी चलेगी। तो मिट्टी के बारे में परेशान नहीं होना है। चलिए अब जानते हैं कि इस पौधे में हमें खाद कितनी और कब देनी है। तो इस पौधे को बहुत ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। साल में आपने दो बार दे दिया पर्याप्त है। अभी गर्मी में तो आपको देने की ज़रूरत ही नहीं है। जब गर्मी के बाद में मौसम ठंडा हो जाएगा तब आप दे सकते हैं। देनी कौन सी है, कोई भी आप अपना वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, किचन वेस्ट कंपोस्ट दे सकते हैं। बाकी और जो बहुत सारे लिक्विड फर्टिलाइजर्स मैं शेयर करती रहती हूँ वो देनी है। बहुत ज़्यादा मिट्टी एसिडिक नहीं होगी तो वो सारी खादें आप इसमें दे सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं होती है, क्योंकि खाद किन पौधों को ज़्यादा ज़रूरत होती है वो सब कुछ मैं पहले बताती रहती हूँ, तो उम्मीद करती हूँ कि बहुत ज़्यादा डिटेल यहाँ पर बताने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कुछ मरते हुए पौधे जो मैं समेट के लाई थी उनमें भी ये पौधा था pencilcactus, लगा दिया था, कुछ एक डंठल तो ज़िंदा हो ही जाएंगे। चलिए अब जान लेते हैं कि क्या ये पौधा Cutting से लगेगा क्या। जी हाँ, ये जो आप सारे देख रहे हैं ना, ये सारा Cutting से ही लगाया गया है। जहाँ पर मुझे ज़रूरत होती है उसी बड़े वाले गमले से तोड़ के मैं इधर उधर लगा देती हूँ। बहुत आसान तरीके से होता है इसका प्रोपोगेशन। बिल्कुल छोटी से छोटी Cutting आप काटेंगे ना, वो आप किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, बहुत आसानी से आपका लग जाएगा। तो मैं तो कहती हूँ कि ये पौधा आपको नर्सरी से लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आपके आसपास किसी के पास है ना, तो आप पेंसिल के साइज की बस उतनी लंबी Cutting ले लीजिए, कहीं पर भी मिट्टी में दबा दीजिए, पानी ज़्यादा मत डालिए, आपकी बड़ी आसानी के साथ Cutting लगेगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो ख़ास तौर पे मेरी उन बहन के लिए जो इस वीडियो को चाहती थी, pencilcactus लगाना चाहती थी और चाहती थी कि इसके बारे में मैं जानकारी दूं। उम्मीद करती हूँ कि जानकारी आपके काम की होगी। लगाइए, एंजॉय करिए। जाते जाते वीडियो को लाइक करिए, चैनल का हिस्सा बनिए और सभी अपनों को वीडियो शेयर भी करिए। मिलती हूँ किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।